हम लोग सबसे पहला टॉपिक्स लेंगे Registration. Registration मतलब सेलर का Registration. ये हमारा आज के क्लास का फर्स्ट टॉपिक्स रहेगा। कल के क्लास में हम लोगों ने GeM को समझा, GeM का इंट्रोडक्शन देखा, जो GeM किस तरीके से काम करता है, GeM के रूल्स क्या है, थोड़े से चीजों के बारे में हम लोगों ने समझा, GeM में क्या क्या है, एक बेसिक नॉलेज हम लोगों ने कलेक्ट किया। अभी वही जो हम लोगों ने कल जो जो टॉपिक्स पे बात किया, अभी डे बाय डे हम लोग उसी टॉपिक्स पे डिटेल्स में डिस्कशन करते जाएंगे और जो भी लेक्चर होगा ये पूरी तरीके से लाइव होगा, जहां तक कर सकते हैं, है ना, वहां तक हम लोग लाइव करेंगे। GeM, जैसे कि GeM का साइट है gem dot G O V dot in, ये गवर्नमेंट के GeM पोर्टल का वेबसाइट है। हम ये वेबसाइट पे ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे हम लोग Registration करेंगे। Registration किसका? सेलर का। बायर का भी Registration का पार्ट है, बट वो आगे के लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे। यहाँ पे हम लोग सेलर का Registration के बारे में देखेंगे कि सेलर का Registration कैसे करते हैं। सेलर का Registration करने के लिए आपको sign up as a seller, buyer का हम लोग बाद में देखेंगे। अब यहाँ पे एज ए सेलर पे जाते हैं। सेलर, अब इसमें तीन पार्ट है, pre request, terms and condition and registration. इसमें तीन पार्ट मिलेंगे, pre request, terms and conditions and registration. तो आप ये तीनों पार्ट को आपको कंप्लीट करना है। ये जो ये तीन पार्ट है, इसमें कंप्लीट करने के लिए आपको इंफॉर्मेशन के तौर पे क्या-क्या लगेगा, पहले हम लोग वो उस चीज पे बात कर लेते हैं। जो ये फर्स्ट जो बेसिक प्रोसेस है, इस बेसिक प्रोसेस में Registration के तौर पे हमें क्या-क्या चीजें पूछा जाएगा। सबसे पहला पूछा जाएगा आपका type of company. Type of company मतलब टाइप ऑफ कंपनी, आपकी कंपनी कैसी है। कंपनी कैसा हो सकता है, प्रोप्राइटर है ना, या पार्टनरशिप, पार्टनरशिप कंपनी, या एलएलपी, सोसाइटी, ट्रस्ट, और क्या हो सकता है, प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड और गवर्नमेंट बॉडी। इतने सारे लोग एज ए सेलर Registration हो सकते हैं, या कोई इंडिविजुअल कंपनी, इंडिविजुअल नाम से भी आप कर सकते हो। ऐसे जो कंपनीज है सब लोग अपना यहाँ पे Registration कर सकते हैं। जनरली हम प्रोप्राइटरशिप को ही इंडिविजुअल बोलते हैं। अभी आपकी कंपनी कैसी है उसके अकॉर्डिंगली हमको आपको चूज करना है। तो देखो सबसे पहला आपको पूछ रहा है यहाँ पे प्रोप्राइटरशिप, यहाँ पे टोटल पांच टाइप के कम है दिख रहे हैं।
पहला है प्रोप्राइटरशिप, उसके बाद फर्म। फर्म में आपके दोनों कंपनी आएंगे, एलएलपी और पार्टनरशिप फर्म में आएंगे। कंपनी में प्राइवेट लिमिटेड और लिमिटेड आएगा। ट्रस्ट सोसाइटी वगैरह रहा तो यहाँ पे, और कोई भी गवर्नमेंट बॉडी रहा तो यहाँ पे आप चूज करोगे। तो मान लेते हैं मेरी कंपनी प्रोप्राइटरशिप है। मैं प्रोप्राइटरशिप इसलिए ले रहा हूं क्योंकि मैक्सिमम जो कंपनीज हैं यहाँ पे जो लोग रजिस्टर्ड हुए हैं मैक्सिमम लोग प्रोप्राइटरशिप है, जिनका ओनर सिंगल है। जहां पर भी ओनर यदि एक रहा तो वो कंपनी प्रोप्राइटरशिप माना जाएगा। ये पीसी बोल के कौन कनेक्ट हुआ है? चलो, तो हम लोग यहाँ पे बात कर रहे थे Registration के बारे में। तो यहाँ पे देखो पर्सनल डिटेल्स में दो पार्ट है, आधार और वर्चुअल आईडी। तो यहाँ पे आपसे क्या क्या उनके बाद इंफॉर्मेशन मांगा जाएगा, मैं आपको पहला Registration के टाइम पे बता रहा हूँ। Registration के टाइम पे आपसे इंफॉर्मेशन के तौर पे क्या क्या मांगा जाएगा। तो टाइप ऑफ कंपनी पूछा जाएगा, फिर आपसे पूछा जाएगा नेम ऑफ कंपनी, कंपनी का नाम क्या है आपका। ये जो कंपनी का नाम डालोगे या टाइप ऑफ कंपनी डालोगे इसको बाद में आप बदल नहीं सकते, याद रखो, ये चेंज नहीं कर सकते। जो आपने डाल दिया है वही रहेगा, बाद में आप इसको चेंज नहीं कर सकते। अहमद सर आपको स्क्रीन डिस्प्ले नहीं हो रहा है, मैं फिर से डिस्प्ले कर रहा हूं। अभी ये डिस्प्ले, तो आपसे कंपनी का नाम पूछा जाएगा और Registration कैसे करेंगे। Registration करने के लिए आपसे दो चीजें हैं। एक, Registration कैसे कर सकते हो,
ठीक है लाडो, हम जा रहे हैं।
पेन बेस्ड या तो आधार बेस्ड। ये दो तरीके से आप Registration अपना यहाँ पे कंप्लीट कर सकते हो। ये PAN कार्ड या आधार कार्ड किसका लगेगा, या तो पेन बेस्ड या तो आधार बेस्ड, दोनों में से आप कोई भी कर सकते हो। तो PAN कार्ड किसका लगेगा या आधार कार्ड किसका लगेगा, कोई इंडिविजुअल पर्सन का, मतलब कोई पर्सन का लगेगा। आधार तो पर्सन का ही होता है, आधार तो कोई कंपनी के नाम से होता नहीं है, पर PAN कार्ड दोनों का होता है, कंपनी का भी होता है और इंडिविजुअल पर्सन का भी होता है। तो आपके कंपनी के पेन, PAN कार्ड से Registration नहीं करना है, कोई भी पर्सन के नाम से Registration करना है।
प्रोप्राइटरशिप कंपनी में ये प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा, क्योंकि प्रोप्राइटरशिप कंपनी में ओनर क्या होता है, एक ही होता है, दो ओनर नहीं होता है। बाकी जो भी जितने भी कंपनी है, जैसे कि पार्टनरशिप बोलो, एलएलपी बोले या सोसाइटी ट्रस्ट, जितने भी टाइप के कंपनीज होते हैं या गवर्नमेंट बॉडी, यहाँ पे मल्टीपल मेंबर्स होते हैं। मेंबर बोलो, पार्टनर बोलो या डायरेक्टर बोलो, तो यहाँ पे मोर देन वन पर्सन होंगे कंपनी को ऑपरेट करने के लिए। तो ऐसे कंडीशन में आप किनका PAN कार्ड या किनका आधार कार्ड यूज करोगे at the time of registration? Proprietor में ये प्रॉब्लम नहीं है, तो आपको किसका करना है, ऑथराइज पर्सन का। किसका करना है, ऑथराइज पर्सन का। अभी ऑथराइज पर्सन होगा कौन? जब आप कंपनी को Registration करेंगे तो आपको कैसे पता चलेगा? मान लीजिए हम समझते हैं एक कंपनी है, पार्टनरशिप है कंपनी है, पार्टनरशिप कंपनी में उसमें तीन पार्टनर है, ए, बी और सी, ऐसे तीन पार्टनर है। तो तीन पार्टनर में ऑथराइज पर्सन कौन है? ए है, बी है या सी है? कैसे पता चलेगा आपको?
पार्टनरशिप डीड के तरह।
हैं?
पार्टनरशिप डीड से पता चलेगा।
पार्टनरशिप डीड में तो तीनों का नाम रहेगा, इसलिए तो तीनों पार्टनर है।
जो उस इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है सारा काम देखने के लिए उनका।
हाँ मैडम, पर हर का कोई ना कोई तो रिस्पॉन्सिबल, हर एक कोई शेयर होल्डर है ना उस कंपनी का।
तो ये तो वो लोग डिसाइड करेंगे ना, जो GeM के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है, ऑथराइज्ड है।
नहीं मैडम, ऐसा नहीं रहेगा। ये हमारा डिसाइड होगा ITR से। कहां से होगा? ITR. आपको चेक करना है कंपनी का जो भी ITR फिल किया है उसमें ऑथराइज पर्सन किसको असाइन किया है, ए को, बी को या सी को। यदि बी है तो बी का ही आधार कार्ड या PAN कार्ड यहां पे यूज करना है, सी है तो सी का करना है। अभी यहां पर भी बात करते हैं। अभी ITR 90 और 20 में हमने ए को दिया था ऑथराइज पर्सन, ए को ऑथराइज पर्सन दिया था। ITR 2021 में मान लीजिए हम लोगों ने बी को ऑथराइज पर्सन कर दिया था। ऐसे कंडीशन में आप यहां पे आधार कार्ड या PAN कार्ड किसका यूज करोगे? तो हम ऐसे कंडीशन में दोनों में किसी का भी यूज कर सकते हैं, ए का भी यूज कर सकते हैं और बी का भी यूज कर सकते हैं। अभी यहाँ पे और एक आती है, यदि कंपनी नया है, उसने अपना ITR फिल ही नहीं किया है, तो कंपनी बिल्कुल न्यू है और हमने ITR फिल ही नहीं किया है, तो ऐसे कंडीशन में आप तीनों में से किसी से भी रजिस्टर्ड हो जाओ, पर नेक्स्ट ईयर जब ITR करोगे, मान लीजिए मैंने ए को चूज कर लिया, पर्सन ए को चूज कर लिया, अभी जब मैंने ए को चूज कर लिया तो नेक्स्ट साल जब ITR रिटर्न करेंगे तो ऑथराइज पर्सन मुझे ए को बनाना है। क्लियर है? कोई डाउट है यहाँ तक में किसी को?
नो।
चलिए, तो ये हो गया Registration का पार्ट फर्स्ट में, है ना। तो आपसे क्या क्या मांगा जाएगा, टाइप ऑफ कंपनी, कैसी आपकी कंपनी है, नेम ऑफ कंपनी, जैसे मेरे कंपनी का नाम है BHAGAT TECHNO, तो BHAGAT TECHNO. PAN बेस्ड या आधार बेस्ड के लिए कोई ऑथराइज पर्सन का लगेगा, ना कि कंपनी का। यहाँ पे PAN कार्ड या आधार कार्ड किसका लगेगा? पर्सन का, कंपनी का नहीं। आधार तो होता ही नहीं है कंपनी का, पेन जरूर होता है, पर PAN कार्ड भी ऑथराइज पर्सन का लगेगा। तो अपने पास ये तीन हो गया, और आपको यूजर क्रेडेंशियल, यूजर का क्रेडेंशियल लगेगा। यूजर क्रेडेंशियल मतलब यूजर आईडी एंड, ठीक है, ये आपको चूज करना है। इतना डिटेल्स आपसे अभी at the time of registration मांगा जाएगा। आप चेंज क्या-क्या नहीं कर सकते, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं। इसमें से सिर्फ आप पासवर्ड को ही चेंज कर सकते, बाकी कोई भी चीज बाद में चेंज नहीं कर सकते। तो आपको जब Registration करना है तो सोच के करना है। और एक चीज, एक ही PAN कार्ड से दो Registration या एक ही आधार से दो Registration नहीं कर सकते GEM के पोर्टल में। इसके बाद आता है, ये हो गया पहला पार्ट। सेकंड पार्ट पे हम लोग आते हैं। ये हम लोगों ने क्या कर दिया, Registration कर लिया, Registration, ठीक है, ये हम लोगों ने Registration को क्लियर कर लिया। आप उसके बाद प्रोफाइल अपडेट करना पड़ेगा। आफ्टर Registration आप क्या करेंगे, इसको प्रोफाइल को अपडेट करेंगे। प्रोफाइल अपडेट आपको करना पड़ेगा।
Profile update. Profile update के लिए क्या क्या चीजें लगेगा हम लोग इसके बाद डिस्कशन करते हैं। यस मैडम प्लीज बोलिए ना।
सर आपने कहा है कि एक आईडी से आई मीन एक आईडी के लिए एक ही बनेगा।
हाँ।
तो अब जब ये पार्टनरशिप में जो केस है ए और बी का दोनों का ITR रिटर्न्स है तो हम एक REGISTRATION में ए का यूज करके किया है तो दूसरा REGISTRATION में बी का यूज करके कर सकते हैं?
हम्म। हम्म। हाँ बट मैडम फिर से कंपनी का भी आगे देखो, प्रोफाइल अपडेट में मैं कंपनी का भी PAN कार्ड लूंगा तो उस टाइम पे कंपनी का PAN कार्ड भी नहीं लेगा डबल, तो फिर आप बीच में फिर से अटक जाओगे।
हम्म हम्म। ओके ओके नहीं अ, जैसे कि यहाँ पे है कि हम ये कुछ चीजें जो है एक बार रजिस्टर कर दिया तो चेंज नहीं कर सकते उस केस में?
हम्म हम्म। उस केस में आपको अकाउंट को क्लोज करने का ऑप्शन है, आप वो अकाउंट क्लोज कर दो और नया अकाउंट क्रिएट कर लीजिए।
ओके।
क्लियर है?
या।
चलिए तो आते हैं प्रोफाइल अपडेट। प्रोफाइल अपडेट में क्या लगेगा? अभी लगेगा कंपनी का PAN कार्ड। प्रो, प्रोफाइल अपडेट में कंपनी का PAN कार्ड, अभी इंडिविजुअल नहीं। कंपनी का PAN कार्ड प्रोप्राइटरशिप छोड़ के बाकी जितने भी कंपनी है हर जगह पे कंपनी का यहाँ पे PAN कार्ड होता है। पर प्रोप्राइटरशिप कंपनी में PAN कार्ड किसका होता है? इंडिविजुअल पर्सन का होता है। तो यहाँ पे फिर PAN कार्ड हम किसका यूज करेंगे? यदि कंपनी प्रोप्राइटरशिप हम लोगों ने रजिस्टर किया है तो यहाँ पे PAN कार्ड किसका यूज करेंगे? ऐसे कंडीशन जो पर्सन है, जो कंपनी का PAN कार्ड प्रोप्राइटरशिप कंपनी में अलग से PAN कार्ड नहीं बनता, इंडिविजुअल जो पर्सन है, ऑथराइज पर्सन है, उनका ही PAN कार्ड यहाँ पे यूज होता है।
इंडिविजुअल
तो हम कंपनी PAN कार्ड में उनका ही डिटेल्स यूज करेंगे। और यदि बाकी कोई भी कंपनी हुई, पार्टनरशिप, एलएलपी, सोसाइटी वगैरह, तो हम कंपनी का PAN कार्ड यूज करेंगे। चलिए आते हैं नेक्स्ट, कंपनी का PAN कार्ड हो गया। उसके बाद आपको नेक्स्ट आपसे पूछा जाएगा आपका डिटेल्स। देखो यहाँ पे सब कुछ लिखा भी हुआ है, यदि आप देखेंगे तो। हाँ, यहाँ पे एक रह गया, यहाँ पे आपको और एक चीज पूछा जाएगा, वो हम लोगों ने छोड़ दिया, Email आईडी। जो भी आपका एक Email आईडी होगा, ये Email आईडी आप कोई भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है ना, यहाँ पे बिजनेस पेन डिटेल्स आपसे पूछा जाएगा, bank account and IFSC code. यहाँ पे आपसे next bank account and IFSC code with IFSC code, register address, register address, ये तीन चीजें प्रोफाइल अपडेट के लिए और लगेगा। क्या क्या लगेगा? कंपनी का PAN card, bank account number with IFSC code and register address. ये आपको प्रोफाइल अपडेट के वक्त पूछा जाएगा। उसके बाद और कुछ ऑप्शनल और कुछ पॉइंट रहेंगे, जैसे कि E-Invoice डिक्लेरेशन, E-Invoice का डिक्लेरेशन, ये आपसे पूछा जाएगा कि आप E-Invoice का एक डिक्लेरेशन दो, ये आपको प्रोफाइल अपडेट करते वक्त पूछा जाएगा। थर्ड पॉइंट आते हैं हम लोग, सेम थर्ड पॉइंट पे आते हैं प्रोफाइल अपडेट के बाद ऑप्शनल। यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट का ही पार्ट रहेगा, पर इसमें ऑप्शनल है, मतलब आपकी मर्जी है, आप उसको अपडेट कर भी सकते हो और नहीं भी। अपडेट करोगे तो उसका बेनिफिट मिलेगा, नहीं अपडेट करोगे तो उसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। सबसे पहले बात करते हैं GST. GST जो है आपको अपडेट करना है या नहीं। GST का नॉर्म्स क्या है?
Yearly turnover forty lakh.
कितना? 40 लाख। अभी ईयरली टर्नओवर यदि आपका 40 लाख है तो आपके लिए GST मैंडेटरी है। 40 लाख से नीचे ऑप्शनल है, ऐसा नहीं है कि आपका टर्नओवर जीरो है फिर भी आप GST निकालना चाहो तो निकाल सकते हो, पर 40 लाख के ऊपर मैंडेटरी है। 40 लाख के नीचे यदि आपका टर्नओवर है तो आपको ऑप्शनल है, चाहो तो निकालो, नहीं तो नहीं भी निकाल सकते हो। इसीलिए GST को हम लोगों ने यहाँ पे GEM के पोर्टल में भी ऑप्शनल रखा है। टर्नओवर कम है तो आपको GST की जरूरत नहीं है, बट यदि GST आपने नहीं निकाला तो आपको क्या रुकावट आएगा? आप साल में 40 लाख के ऊपर का ऑर्डर नहीं ले पाओगे। एक फाइनेंशियल ईयर में 40 लाख से ऊपर का ऑर्डर नहीं ले पाओगे, और सिर्फ जिस स्टेट में है उसी स्टेट का सप्लाई कर पाओगे, सेम स्टेट में। एक स्टेट से दूसरे स्टेट में सप्लाई नहीं कर पाओगे। मतलब मैं महाराष्ट्र से बिलोंग करता हूं तो मैं महाराष्ट्र में ही सप्लाई कर सकता हूं, महाराष्ट्र के ही कोई बायर को दे सकता हूं। महाराष्ट्र के बाहर चाहे वो गोवा हो, गुजरात हो या दिल्ली हो, हम कोई भी स्टेट में सप्लाई नहीं कर सकते यदि आपके पास GST नहीं है तो, आपने GST अपडेट नहीं किया है तो। क्लियर है यहाँ पे कोई डाउट्स?
हाँ मैडम बोलिए।
हाँ। आपने कहा एक ही स्टेट में, सेम स्टेट में सप्लाई कर सकते हैं। सेम स्टेट एज इन हमने जो एड्रेस ऊपर दिया होगा उसी स्टेट में रजिस्टर एड्रेस।
हम्म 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 हम्म।
ओके।
नेक्स्ट आते हैं पॉइंट पे, ITR. ITR को GEM पे क्या बोलते हैं? टैक्स असेसमेंट। यदि ITR को देखेंगे तो आपको यहाँ पे बोलेगा टैक्स असेसमेंट, ये आपको ITR में बताया जाएगा। तो ITR हम लोग नॉर्मल बोलते हैं, GEM पे यदि आप इसका वर्ड समझेंगे तो इसको बोलेगा टैक्स असेसमेंट। टैक्स असेसमेंट भी ऑप्शनल है। कब तक? यदि आपकी कंपनी 48 मंथ से कम है, आपकी कंपनी का एज 48 मंथ से कम है तो, मतलब दो साल। ये कहां से कैलकुलेट होगा? डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन से। यहां से आपसे और एक सवाल पूछा जाएगा, date of incorporation. Date of incorporation मतलब आपकी कंपनी चालू कब हुआ। देखो बाकी जगह पे तो आप झूठ नहीं बोल सकते, पार्टनरशिप में झूठ नहीं बोल सकते, एलएलपी में कहीं पर भी आप झूठ नहीं बोल सकते जब आपकी कंपनी कब चालू हुई। क्यों नहीं बोल सकते? क्योंकि यहाँ पे यहाँ जो कंपनी का PAN कार्ड होता है उस पर डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन लिखा होता है, तो ऑटोमेटिकली कंपनी के PAN कार्ड से डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन ले लेगा। पर प्रोप्राइटरशिप कंपनी में PAN कार्ड में क्या लिखा रहता है? डेट ऑफ, डेट क्या लिखा रहता है उस पर?
Date of birth.
Date of birth. तो वो तो कंपनी का डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन नहीं है। ऐसे कंडीशन में प्रोप्राइटर में आप कोई भी डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन अपने अकॉर्डिंगली डाल सकते हो, ये कोई वेरीफाई नहीं होगा। ठीक है, ये डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन में रहेगा।
हेलो। हेलो।
हाँ बोलिए।
हाँ सर जी, वो डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मतलब जब अपना बिजनेस रजिस्टर करवाते हैं किसी लोकल ग्राम पंचायत या वगैरह में या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में, तो उस, उनसे जो हमें गुमास्ता धारा मिलता है उसमें जो डेट है वो दे सकते हैं ना?
हाँ हाँ, वो डेट बराबर।
हाँ जी, थैंक यू।
हाँ सर एक मिनट है सर, सिर्फ पांच मिनट टाइम, दो मिनट टाइम दीजिए मुझे, मैं क्लास, क्लास को कंटिन्यू करता हूँ, दो मिनट।
ठीक है, तो ये आपका कंपनी यदि 48 मंथ से कम है तो आपको ITR की जरूरत नहीं है, चाहे कंपनी कैसे भी हो। आफ्टर 48 मंथ भी आपने टैक्स असेसमेंट कंप्लीट नहीं किया तो आप डायरेक्ट परचेज कर पाओगे, टेंडर में बीड में पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। मतलब फिर भी आपको डायरेक्ट ऑर्डर मिलेगा जो बिलो 5 लाख है, पर आप टेंडर में पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। ये है ITR के नॉर्म्स, यदि आपने ITR अपडेट नहीं किया तो। हाँ स्नेहा मैडम बोलिए। स्नेहा मैडम।
हेलो
हाँ मैडम।
या सर, सर मेरा इनकॉर्पोरेटेड डेट जो है, मतलब कंपनी स्टार्टेड स्टार्टिंग का, वो डाल गलती से डाल दिया है फर्स्ट जनवरी 2021, और मेरा एक्चुअल जो स्टार्टिंग डेट है वो नवंबर 2022 का है, बट बिकॉज ऑफ 21 डाला है तो टैक्स असेसमेंट में मेरा IT रिटर्न मांग रहे हैं।
हाँ, हाँ। हाँ। बराबर है।
और जो मेरा पर्सनल है, कंपनी का तो है ही नहीं, क्योंकि कंपनी तो नवंबर में फाउंड हुआ है, तो मेरा अभी बिड जो पार्टिसिपेशन है वो स्टॉप हो गया है अकाउंट का।
हाँ।
तो it it was not 48 month still stop हुआ है।
हाँ, मैं वही तो बता रहा हूँ। हाँ नहीं तो आपके क्वेरी क्या है वो मैं समझ नहीं, ये तो मैं भी आपको
क्यूरी एक्चुअली सर अभी 48 मंथ्स का नहीं है, फिर भी मेरा स्टॉप हो गया है पर्सनली। ये मुझे फेस किया है मैंने अभी प्रॉब्लम जस्ट 15 डेज बिफोर।
हाँ, हाँ तो आपने डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पहले का डाला ना madam?
But it was not 48 month ना, 21 भी अगर लेते हैं तो 48 मंथ्स नहीं होता है, लेस देन दैट।
नहीं ठीक है, मैं अभी आगे आपको दिखाता हूँ ना, मैं जब प्रोफाइल अपडेट करूंगा तो मैं आपको उसका डिटेल बताता हूँ।
ओके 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 ओके।
हाँ। रजत सर का एक क्वेरी है, what is E-Invoice declaration? E-Invoice declaration एक GST का ही नॉर्म्स है, जहां पे फिलहाल अभी टर्नओवर टेन सी आर है शायद, मे बी एक बार वो मुझे एक बार चेक करना पड़ेगा। 10 करोड़ का है कि आपका टर्नओवर यदि 10 करोड़ से ज्यादा है तो आप E-Invoice के दायरे में आते हो, अदरवाइज आप E-Invoice में नहीं आते हो। तो आपको सिर्फ डिक्लेरेशन देना है कि आपका टर्नओवर कितना है। विजय सर बोलिए।
सर ITR टैक्स असेसमेंट एक बार रिपीट कर दीजिए।
सर आपकी वॉइस बहुत कम आ रही है।
सर I I T R tax assessment थोड़ा रिपीट कर दीजिए एक बार, समझा नहीं।
हाँ। देखो, टैक्स असेसमेंट यदि आपने कंप्लीट नहीं किया तो आपको टेंडर में पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। कब तक? यदि आपकी कंपनी की एज मोर देन 48 मंथ हो गई तो, और 48 मंथ के बाद 48 मंथ तक आपको ITR में अपडेट करने की जरूरत नहीं है। विदाउट ITR आप काम कर पाओगे। आप आफ्टर 48 मंथ भी आपने यदि ITR अपना अपडेट नहीं किया तो भी आपका प्रोफाइल बंद नहीं होगा, आपका काम स्टॉप नहीं होगा, सिर्फ आप टेंडर में पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे, डायरेक्ट परचेज ले पाओगे।
Okay sir.
चलिए आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। ITR हो गया, GST हो गया, और आपसे क्या पूछा जाएगा? एमएसएमई, या आप इसको उद्यम बोलते हो, उद्यम। यदि आपने उद्यम नंबर अपडेट किया तो उद्यम के जो भी बेनिफिट है GEM पे वो आपको मिलेगा, अदरवाइज उसके बेनिफिट नहीं मिलेंगे। उद्यम के बेनिफिट क्या क्या है वो हम आपको टेंडर के, जब मैं टेंडर का लेक्चर लूंगा तब मैं आपको उसके बारे में समझाऊंगा। उसके बाद है Startup. Startup इंडिया में यदि आपका Registration है तो आप Startup नंबर अपडेट करेंगे तो उसका आपका बेनिफिट मिलेगा, नहीं तो उसका बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। तो ये जो पॉइंट है ये सब आपको ऑप्शनल में है। तो ये आपको एज ए जब भी GEM पे रजिस्टर करना है तो ये सब चीज आपको ध्यान में रख के करना है। यही सब चीजें आपको Registration से लेके प्रोफाइल अपडेट तक पूछा जाएगा। जब आप अपना प्रोफाइल अपडेट कर दोगे तो आपके पास और एक पॉइंट आएगा, वो पॉइंट रहेगा कॉजन मनी। क्या रहेगा ये? कॉजन मनी। कॉजन मनी ये आपसे एक डिपॉजिट के तौर पे, ये क्या है? एक डिपॉजिट अमाउंट है, डिपॉजिट अमाउंट है, ये डिपॉजिट है। डिपॉजिट मतलब रिफंडेबल। जिस दिन आप अकाउंट अपना GEM पे बंद करोगे उस दिन आपको ये पैसा रिफंड हो जाएगा। ये कितना लगेगा? तो ये मिनिमम जो है फाइव थाउजेंड रुपीज आपको पे करना पड़ेगा। यहां पे छूट किसको है, ये पैसा भरना किसको नहीं पड़ना पड़ेगा। यदि कंपनी प्रोप्राइटरशिप है और कंपनी का ओनर कोई फीमेल है, लेडीज है, तो फिर आपको ओमेनिया बोलते हैं उसको। तो ऐसे कंडीशन में ये पैसा आपको भरने की जरूरत नहीं है। इसमें आपको एग्जम्पशन मिल जाएगा। किसको किसको एग्जम्पशन मिलेगा?
एग्जम्पशन मिलेगा, एक ओमेनिया और दूसरा Startup में REGISTRATION, Startup इंडिया में REGISTRATION. ये दो लोगों को यहाँ पे आपको इस जो भी आप कॉजन मनी डालोगे उसमें आपको छूट मिल जाएगा। बाकी सबको ये पैसा आपको भरना पड़ेगा, नहीं तो आप बाकी GEM पे आगे काम नहीं कर पाओगे। तो ये आपका पूरा REGISTRATION तक का पूरा प्रोसीजर है। ये आपने कंप्लीट कर दिया तो फिर आपको और आगे काम करने में कोई तकलीफ नहीं रहेगा। यस मैडम बोलिए।
सर ये कॉशन मनी जो है रीसेलर्स और ओईएम के लिए सेम होगा?
हाँ देखो मैडम, हम लोग REGISTRATION के टाइम पे कहीं पर ये डिफाइन नहीं कर रहे कि आप रीसेलर हो या ओईएम हो।
पर सर
ये डिपेंड अपॉन टर्नओवर होगा। ये जो कॉजन मनी है ये डिपेंड अपॉन टर्नओवर, आपका टर्नओवर कितना है। जनरली अप टू वन सीआर को फाइव थाउजेंड फाइव है, अप टू वन सीआर यदि आपका टर्नओवर है तो आपको पांच हजार है, वन टू फाइव के बीच है तो दस हजार है, और पांच सीआर से ज्यादा है तो आपको पच्चीस हजार है।
Hello sir.
C R to I C R, no sir, just a minute, ten K
ठीक है, चलो
five C R and five C R.
Irfan sir बोलिए। इरफान सर
स्टार्ट में REGISTRATION कैसे होगा सर?
वो देखो सर, हम यहाँ पे कोई भी REGISTRATION के बारे में नहीं बताएंगे। वो आप कोई कंसल्टेंट देख लो या उनकी वेबसाइट में जा लो और वहां से REGISTRATION करो। यहाँ पे बहुत सारे सर्टिफिकेट लगेंगे, तो यहाँ पे मैं कोई REGISTRATION के बारे में आपको बिल्कुल भी कोई भी REGISTRATION के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं दूंगा।
Hello sir.
मैडम एक मिनट प्लीज। ठीक है, तो REGISTRATION के बारे में आपको कहीं से जानना पड़ेगा। हाँ, इसके जो बेनिफिट है वो बेनिफिट मैंने आपको टेंडर जब मैं पढ़ूंगा तो मैं आपको बताऊंगा। अभी जैसा ऐसा लग रहा है, जैसे मैंने बोला कि Startup इंडिया में REGISTRATION है तो आपको इसमें छूट मिलेगा, तो ऐसे ऐसे जैसे जैसे हम पॉइंट पे आएंगे वैसा उसका बेनिफिट मैं बताता जाऊंगा।
जी। लेकिन REGISTRATION के लिए सर भी आप बता देते तो बेहतर होता ना सर।
बहुत REGISTRATION फिर महीने भर महीने भर में भी क्लास नहीं, एक महीने में भी क्लास कम पड़ जाएगा, के वजह से वो नहीं है।
अभी नहीं बता लीजिए, बाद ही में बताएं। अच्छा नहीं, अभी नहीं, यानी इस क्लास के बाद, क्लास के बाद आप अ,
Prajakta madam please, Prajakta madam.
हाँ, स्टार्टर का Startup का REGISTRATION प्रोप्राइटर या पार्टनरशिप दोनों के
नहीं, प्रोप्राइटरशिप कंपनी को यहाँ पे एंट्री नहीं है। Startup इंडिया में प्रोप्राइटरशिप कंपनी को एंट्री नहीं है।
सिर्फ सिर्फ पार्टनरशिप।
नहीं, पार्टनरशिप छोड़ के कोई भी हो सकता है, एलएलपी हो सकता है, प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड, सिर्फ प्रोप्राइटरशिप कंपनी को एंट्री नहीं है।
हाँ ठीक है।
रजत सर बोलिए।
सर ये Startup इंडिया कुछ समझ नहीं आया, क्या चीज़ क्या है Startup इंडिया?
Startup इंडिया जैसे एमएसएमई उद्यम है, ऐसे कि Startup इंडिया में भी एक Registration होता है,
हाँ हाँ।
जस्ट लाइक ऑफ ऐसा ही, और उसके कुछ नॉर्म्स है।
ठीक है, ठीक।
मैं उनका वेबसाइट आपको दिखा देता हूँ, आप उनके वेबसाइट में जाके उसका डिटेल्स और पता कर लो डिटेल्स। हाँ, उसके जो बेनिफिट है वो मैं आपको क्लास में जरूर बताऊंगा। Startup इंडिया उनका वेबसाइट है, आप यहाँ पे इसको DIPP नंबर बोलते हैं, तो आपको यहाँ पे इसके डिटेल्स पता चल जाएगा, आप यहाँ से पता कर सकते हो। और एक बात, प्रोप्राइटरशिप कंपनी को इसमें एंट्री ही नहीं है।
प्रोप्राइटर एंट्री नहीं।
पूजा मैडम प्लीज।
मैंने रिसेंटली अकाउंट अपना ओपन किया है बट मेरी थ्रेशोल्ड लिमिट ये जीरो दिखा रहा है तो मेरे को अपना बैलेंस अपडेट करना होगा।
हाँ नहीं मैडम, इसलिए दिखा रहा है क्योंकि आपको एग्जम्पशन मिला है, आप ओमेनिया की कैटेगरी में आ रहे हो,
ओके.
इसलिए मैंने आपको बोला ना ये पैसे में छूट मिल जाएगा आपको, तो आपको पैसा पे करने की जरूरत नहीं है।
Okay, thank you sir.
क्लियर हो गया? तो चलो हम अभी Registration के ऊपर देखते हैं, जो Registration करना कैसे। तो हम लोगों ने पहले पर्सनल डिटेल्स देख लिया, उसके बाद बिजनेस डिटेल्स और फिर ऑप्शनल। ये मैंने क्या क्या लगेगा, किसको कहाँ पे क्या चीज की जरूरत है, ये मैंने आपको बताया। तो मैं यहाँ पे टिक कर देता हूँ। मिनिमम मुझे ये बेसिक जो डिटेल्स है टिक करना ही पड़ेगा। ऑप्शनल नहीं टिक करेंगे तो भी चलेगा, कर देंगे तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं यहाँ पे टिक कर दिया और इसको करते हैं प्रोसीड। ये हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकंड पार्ट में आगे टर्म्स एंड कंडीशन पे। तो यही आपका GEM का टर्म्स एंड कंडीशन है। आप चाहो तो यहाँ से इसको डाउनलोड करो और इसको स्टडी कर सकते हो कि GEM के टर्म्स एंड कंडीशन क्या क्या है। नहीं तो यहाँ पे एक्सेप्ट करो और प्रोसीड। तो हम लोगों ने सेकंड पार्ट भी क्लियर कर लिया। थर्ड पार्ट आते हैं Registration. थर्ड पार्ट में Registration. Registration के टाइम पे आपके पूछ रहा है प्रोप्राइटरशिप और आपसे पूछ रहा है कंपनी का नाम। अब ये कंपनी का नाम बदल नहीं सकते, तो मैं डाल देता हूं BHAGAT TECHNO और फिर से BHAGAT TECHNO, दोनों सेम होना चाहिए, मैच कर गया। नेक्स्ट, तो ऑर्गेनाइजेशन डिटेल्स वेरीफाई हो गया, पर्सनल वेरिफिकेशन, ईमेल वेरिफिकेशन और यूजर क्रेडेंशियल, तीन चीजें आ गया। पर्सनल वेरिफिकेशन में कोई पर्सन का या तो आधार बेस्ड या तो पेन बेस्ड, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया था, जो आप Registration दो तरीके से कर सकते हो, या तो आधार बेस्ड या तो पेन बेस्ड। यदि आधार से मोबाइल नंबर लिंक है तो आधार बेस्ड कर लो, नहीं तो पेन बेस्ड कर लो। आधार से लिंक है तो आधार का डिटेल्स डालो, मोबाइल नंबर जो लिंक है डालिए, एक्सेप्ट कीजिए, वेरीफाई कीजिए। एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, डाल दीजिए। फिर आपको ईमेल वेरिफिकेशन पूछा जाएगा, ईमेल आईडी डालिए, उसमें भी वेरिफिकेशन कोड जाएगा, वेरीफाई कीजिए और यूजर क्रेडेंशियल में अपना डिटेल्स डाल दीजिए। जैसे ही प्रोसीड हो जाएगा आपको आपका आईडी और डिटेल्स क्रेडेंशियल जो है वो मिल जाएगा और आप लॉगिन कर सकते हो। इसके आगे मैं इसलिए नहीं जा सकता क्योंकि हमेशा मेरे पास नया आधार कार्ड या नया PAN कार्ड नहीं होता है। तो मैंने आप लोगों को बोला था जहां तक पॉसिबल होगा मैं आपको वहां तक लाइव लेके चला जाऊंगा। तो यहां तक आपको इसके आगे इसलिए पॉसिबल हमारे से नहीं होता है, तो कोई इसमें ऐसी बड़ी बात नहीं है, एकदम बहुत इजी प्रोसेस है। जैसे मैंने आगे का प्रोसीजर किया ऐसे आप यहाँ पे इसके आगे का प्रोसीजर खुद कर सकते हो। हाँ, कोई डाउट्स आया, कुछ प्रॉब्लम रहा तो स्क्रीनशॉट लेके व्हाट्सएप के नंबर पे भेज दो या ग्रुप में अपडेट कर दो, तो आपका जो भी प्रॉब्लम आएगा उसका हम लोग सॉर्ट आउट कर देंगे। श्रावणी मैडम बोलिए।
जब लास्ट प्री रिक्विजिट्स एंड में कर रहे थे तब GST फॉर इंटरस्टेट करके कुछ आया था, वो क्या था?
हाँ बराबर, हाँ वही मैंने बताया मैडम कि GST में आप सिर्फ सेम स्टेट पे काम कर सकते हो, इंटर स्टेट, इंट्रा स्टेट पे नहीं कर सकते।
मैं समझी नहीं।
मतलब एक ही जिस स्टेट में आपकी कंपनी है उसी स्टेट टू स्टेट सप्लाई कर सकते हो, दूसरे स्टेट में सप्लाई नहीं कर सकते यदि GST नहीं है तो।
अच्छा, ओके ओके, दैट्स इट।
चलिए तो हम लोग Registration का देख लिए। हाँ, Registration के बाद यूजर क्रेडेंशियल में जब आईडी डालोगे तो एक चीज जरूर चेक करना। क्या चेक करना? आईडी डालने से पहले GEM के वेबसाइट पे जाओ और यहाँ पे लॉगिन करके देखो क्या आईडी रखना चाहते हो। जैसे मैं आदित्य पंडित बोल के अपना Registration आईडी बनाना चाहता हूँ, तो आदित्य पंडित डालो और ये कैप्चा डाल के पहले चेक कर लो जो इस नाम से कोई Registration है क्या नहीं, क्योंकि ये एरर GEM पे नहीं देता है। तो ये एक बार चेक कर लेने का, तो नहीं बता रहा इनवैलिड यूजर आईडी, मतलब आदित्य पंडित बोल के कोई भी रजिस्टर नहीं हुआ है। मान लो मैं आदित्य बोल के डालता हूं, देखो आदित्य बोल के कोई Registration ऑलरेडी हुआ है, तो आपको आदित्य बोल के वहां पे यूजर आईडी में नहीं डालना है। यदि आपने डाल दिया तो आपको ये जो प्रोसीजर है फिर से रिपीट करना पड़ेगा। ये GEM का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। तो जरूर जब भी आप Registration करोगे यूजर क्रेडेंशियल डालने से पहले एक बार वो आईडी, जो भी आप आईडी डालना चाहते हो वो आईडी डाल के जरूर चेक कर लो। जो आईडी नहीं है वही आईडी को आपको इनपुट करना है, बस। बाकी आपको Registration में कोई तकलीफ नहीं आएगा। तो ये हमारा एक Registration का पार्ट है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट पार्ट पे आएंगे, प्रोफाइल अपडेट। चलिए।